आपके बाद Samsung Galaxy A14, M14 या F14 कोई भी फोन है तो यहाँ पे आप अपने फोन को reset कैसे कर सकते हैं यानि कि factory reset की बात करने वाले हो तो इसके लिए आप जाएंगे है setting पे और setting पे जाने के बाद scroll करेंगे और यहाँ पे आपको journal management का जो option है click कर लेंगे और reset पे click कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको factory reset का option देखने को मिलेगा click कर लेंगे और यहाँ पे जो जो account आपके login है वो आपको देखने को मिल जाएंगे इन में से कोई account remove करना तो कर सकते हैं अधरवाइस आप यहाँ पे reset पे click करेंगे और अगर आप reset पे click करने के बाद आप से pattern lock पूछेगा आपके phone का pattern lock लगाएंगे एक बर और reset का pop up आया आता है तो click कर लेंगे तो पूरा phone आपका reset हो जाएगा ठीक है चले मिलते हैं आपको एक next वीडियो में तब तक के लिए नमश्कर तो मैंने reset नहीं किया मैंने back कर दिया है आप back मत कर देना